हमरे केलो दोस्तों कैसे हैं आप दोस्तों मैं हूं स्टार ऋर आप दिरेखेरें स्टार्स गेमिंग चैनल एभी आप खेलते हैं गोच्पिront करें दिया मैप और एक भाई की रीक्वेस्ट है वो मोदoss जोड़ी सोरी कल्टीवेटर के रिक्वेस्ट है कि वह दिखाना है चलो दोनों दिखाता हूँ आपको जल्दी से इस इंट्रो के बाद चल भाई इंट्रों क्या अरे इंट्रों कहां चला गया यह रही रही है वेलकम बैक दोस्तों चलो भाई शुरू करेंगे अब हम करेंगे वाई तीसरी गेम पर क्लिक दो तो हमने खेल ली है अब तीसरे पर क्लिक करेंगे कंटिन्यू और न्यू फार्मर कि और कंटिन्यू और फिर करेंगे मैप के ऊपर कोई सा मैप फिलने हैं तो एक मैंने ये करा हुआ है किनेडियन फार्म मैब 5 तो ये भी है ये लेकिन अभी चेंजा अभी मैं ये नहीं केल लगा हुआ है यह था जर्मनी का यह हो गया कैनाडा का और यह हो गया भाई हमारा यूके का यानिकी इंगलेंड का यूनाटेट किंग्डम तो ऐसे आप करोगे ठीक है सेव गेम 3 पे क्लिक करो न्यू फार्मर करो फिर मैप चूज करो तो ऐसे इसका ओकलेंड ओक फील्ड फा इसको करेंगे कंटिन्यू तो इसकी में फिर कर रहा है करेक्टर चलो यह करो वो करो चलो भाई जो है वाई लेंगे ठीक है तो इसमें आपको दिखा दिता हूं मैप यह रहा ठीक है यह है अरे कहां गया यह उपर है ओक फील्ड फार्म 19 वर्जन 1.10 ठीक है ऐसे इसको टिक कर देना अगर इसको टिक निक करो गए तो यह आएगा नहीं अरे और इसको करके स्टार्ट कर देना फिर यह मैप आपका लोड हो जाएगा ऐसे नई गेम स्लेक्ट हो जाएगी हमारी तीसरी गेम आ गया आज चलो भाहिए इस ओण में देखतें है क्या क्या है मैंने थोड़ा सा देखा अभी दे बताता हूं आपको जितना मुझे पता है मैं आपको बताता है चलो भाहिए सही क्य Eduardo क्यार मौट भोट सरे लगा एंदर हमारे पास सारा समान है अब इस के अंदर जब हम चलाएंगे इसको तो पैसे ज्मादernen होंगे हमारे पैसे काम होंगे तो मैं आपको बताया था कि पैसे कैसे बढ़िते है ठीक है तो एक मिनिट भाइ खाना राजमत चावल खा गया है भाई यह विजरा तो लो भई हो गया यह स्टार्ट इसको करेंगे ओके तो शुरू शुरू में यह आपको नजर आ रहा है तीन जहां जा रहे हैं अमेरिका किसको करेंगे ओके लो भई यह जा रहे हैं अमेरिका के जहाज नहीं UK के embora तो यह है फारा माउस देखो और यह कुट्टे का मोड अगर तो यह कुट्टे का मोड आपने लगा रखा है मैंने लगा रखा है इसलिए मिर पास यह नजर आ रहा है अगर कई बार नहीं भी आता तो भाई ये है हमारा फारमाउस ये है इसका गेट में गेट है इसका ये आने जाने का आप क्लिक करोगे इसको तो कुंडी देखो कुंडी खुल गई और ये गेट खुल गया ठीक है भाई ये और इसके पास जाके करोगे क्लिक इसमें भाई आपको फारमाउस पहले से बना क दे रखा है आपको कुछ करने ही जुरुत नहीं है इसके अंदर आप अपने गाड़ी खड़ी करो माल स्टोर करो कोई भी गेहूं भूसा अपना स्ट्रॉक कुछ भी रखो यह है साइलो यह देखो नीचे आपको दाने नजा रहे हैं यह साइलो है यहां से डालने के लिए औ अबने ट्रक में यह लगी है चार साइलो इसकी कपेस्टी अगर आप देखनी है तो आप देख सकते हो पी दबाओ गैरेज में जाएंगे यह हमारे पास माल सारा है इसमें लेकिन साइलो नहीं आ रहे तो इन्होंने हमें इभी शुरू में दे रखा है बाई जोन डीरे डि स्लो यह कल्टीवेटर ठीक है बाइब करेब कर Tallul 특ड यह निवर अर्ज है क्योंने रखाहर यह हर्फिसाइड उन्होंने ने लिक्वर नकिन दे रखाै और यह हर्प रीवेटर सरफ ल्तिवेट करेगा और सीडर नहीं कौछ corrections रहाए इन्होंने सीडर नहीं दिया क्या कोई हर्बेस्टर दे रखा है यह कल्टिवेटर दे रखा है अच्छा यह सीडर है यह वला है सीडर भाई यह अच्छा यह यह है लीकट फटिलाइजर और हर्बेसाइड मारने के लिए और यह हमारा जो की आपकी कल्टिवेटिंग भी लगाएगण यह चोटा समान लगाएगा यहानि कि सीडर यह प्लाइंटरISA करीका है tutti दू एक दे रख इन swornे घास काटने के लिए इक COB यह वेट और एक कुत्ते का घर यह मोड लगा रहा है मैंने इस लिए नजटा आ रहा है आपको अगर आपने मोड नहीं लगा रहा तो आपको रहा नियागा यह मत सोचना कि कुट्ठळ नजर क्यों नहीं आरहा तो यह इसका मैप यह वाइस का पूरा मैम ठीक है तो यह लाइम स्टेशन है यह ओक फिल्ड फार्म बार्न यह हमारी है यह सौ मिल यह सब पूरा यह पूरी जगह हमारी है इसमें अगर आप लैंड करके देखो कि तो यह हरी हरी जगह जो नज़रा रही है वो सब हमारी है यानि कि वो हमने खरी दी ओ, ये भी हमारी है, ये भी हमारी सारी, और जो ये, ये है, एम्पायर स्टोर्स, ये भी हमारा है, क्योंकि ये हमारी जगा के अंदर आ रहा है, ठीक है, ये ग्रीन री जहां पर आपको ग्रीन गिनने जा रहा है, ये जगा हमारी है, और हमारे पास खेत हैं सिरफ एक, दो तीन नमबर फील्ड मलग एक दो तीन फील्ड हमारे हैं और यह सौ मिल होगी आरा आरा मिल मैंने आपको दिखाई थी पिछली बार अच्छा इसमें हमारे पास दो फार्म है एक तो है अरे यार चलना उपर एक है यहां पर मैं अभी खड़ा हूं और दूसरा है यहां पर ठीक तो उनकी मैनुवर खाद और स्लरी जोनका मलमूत्र होता है गंद मंद वो यहां पर बेच सकते हैं और बाकी हमारे पास यह भी हमारे अंडरी है ठीक है यह स्टेबल बे क्या यह बेर बेल यहां बेल बिकती हैं अंडे यहां बिकती हैं तो यह भी हमारे अंडरी है सब को य हिस कि इस फार मौप चलते हैं श्क दिखाताम आपको क्या क्या है इसको करेंगे ऐसे स्क्राइरे नीचे अच्छ तो कि अच्छी मैं बता यहाद ग्लास लगे हुआ है यहाँ उपर से खाली मुझे मालम नहीं है तो यहाँ पर अपना ट्रैक्टर गाड़ी खड़ी करो माल स्टोर करो ठीक है भई यह होगे वाणी ट्रॉली ट्रॉली है फुल साइज और यह जौन डिरे ट्रैक्टर दे रखा है इनाने 6230 और यह है ह पर बेसाइड और लिक्विड फेटरलाइजर भरने के लिए इस निशान पर गाड़ी लाके खड़ी करो और भर जाएगा और इदर यह है सीडी और इदर रखा है वारा फेटलाइजर देखो यह आप उठाने सकता है यह सिर्फ दिखाने के लिए रखा हुआ यह देखो ठीक है यहां से निकलेंगे बाहर तो यह गेट ही हो गया यह खुल जाता है थोड़ा सा और इदर खड़ी है यह पराने जमाने की कार यह है बेकार ये भी generator खड़ा हुआ है ये भी बेकार है ये सब बेकार समान है ठीक है अब ये gate खुलता है ये खुलता है ये ये नहीं खुलता है तो ये पड़ा है हमारा header और ये है trolley header की देखो तो इस लिए आपको इसके उपर लेकर जाना पड़ेगा तो यह पीछे कुछ माल पड़ा है यह सब बेकार है इसका कोई पैदा नहीं है और वो पीछे खेड हमारे दोनों और यह ट्रॉली खड़ी है यह बेकार अब यह निशान वने है यहाँ पर एक दो तीन यह किस चीज की है भाई यह देखना पड़ेगा अभी कुछ पता नहीं इसके बारे में अगर आर्द बाते हैं F1 करके देखते हैं F1 से अभी इसके उपर कुछ नहीं आ रहा है क्या आपको गाड़ी लेकि आनी पड़ेगी ट्रेक्टर इसके उपर खड़ा करना पड़ेगा तब बताएगा यह क्या चीज है चलो देखेंगे यह हो गया वाई हमारा सीडर और कल्टीवेटर ठीक है तो और यह हो गया हमारा यह है यह कल्टीवेटर है सरफ यह सरफ कल्टीवेट करेगा और यह कल्टीवेटर और फर्टिलाइजिंग और सीडिंग तीनों करेगा अच्छा और यह खड़ा भाई हमारा हर्वेस्टर यह है जान डीरे टी एस टी 560 आई और यह रिपेरिंग जिन्र नहीं यादे रखी है वरक्शॉप तो आपको वरक्शॉप ख्रीदने की जुरूद नहीं है ठीक है तो यह होगी हमारी वरक्शॉप इसके अंदर आप लाके अपनी गाड़ी रिपेर कर सकते हो अच्छा यह है घास काटने वाला तो इससे आप घास काटो को और अपनी गाएं बैसों को और बेड़ों को खिला सकते हो यहां पर अपनी गाड़ी खड़ी करो यहां ट्रेक्टर खड़ा कर सकते हो यहां पर बहुत जगा है यह पूरा लोडर भी लगा हुआ है यह ओ गया यह पॉइंट पहें पर अपनी बेज सकते हो यह हमारी है हम यहां प्याराम यहां प्लेट कोई भी सकता यहां परई लोग आके स्थी snoop को यह अपर श्लय यहां पर स्ड और स्टोर है तो यहां से आप सलरी कठी करके और बायो गैस प्रांट पर जाके बेचोगे तो चलो अब इसके चलते हैं पीछे थोड़ा सा बाग के ठीक है इधर भी अरे यारे समदस भाई कहा रहे हैं टैमलेस में घंटा भी मज़ा नहीं आता चाह अच्छा ओके समदस भाई तो यह होगे यहां पर जगा होगी आपकी यह लाइट लगी होगी है लाइट ओन कर देंगे वाह लो बैट ट्यूब लाड जल गई तो यह यह क्या हुआ अच्छा बंद हो गया अरे खुल जा भाई खुल जा एक यह जगह होगी आपके पास बहुत बड़ी है इसमें भी ट्यूब लाइट लगी होगी है इसको ओन कर देंगे तो लाइट जल जाएगी यहां पर अपना ट्रेक्टर खड़ा करो माल लोड कर तो अपनी कुछ भी आप यहां ट्रेक्टर खड़े कर सकते हो जगह बहुत जादा दे रखी है यह अब बता नहीं है कि यह स्लरी के लिए है फिल शाफ यह है सैलेज बनाने के लिए ठीक है यह देखो इसमें उपर लिखा आ रहा है फिल लेवल शाफ इसमें आप घास डाल जालोगे तो यहां शाफ डालोगे फिर उसको कंप्रेस करोगे यह अब को दिखा यहां बैसे पालनी है तो आपको सैलेज चाहिए यहां से लाइम मिलेगे आपको एग लिटी अथे पत्रोल पंप भी रख रहेंगा यहां से आपका पट्रोल पंप यहां से आप गाड़ी खड़ी करोगे, आपकी गाड़ी में तेल बर जाएगा, तो सब कुछ हमारे पास है, यहां पर भी फटिलाइजर रखा हुआ है, यह लकड़ी पड़ी है, अगर आप ठन लगे तो भाई लकड़ी रेके सेख ले, एक मिनट बाई, सोमंदास भाई का मै इसा जारा जारा बंद कर दूँ, चलो हो गया, अच्छा अब चलते हैं, यह होगी सैलिज, यह होगी हमारे स्टोर, इनको खुले रहन देंगे ऐसी, कोई बात नहीं, तो यहां पर पड़ा एक वेट, और यह पड़ा प्लोइंग के लिए, यह से आप प्लोइंग कर सकते हो अपने खेटों को बड़ा कर सकते हो, उनकी प्लोइंग कर सकते हो, ठीक है यहां पर भी ट्रेक्टर खड़ा हो जाएगा, बहुत जगा है यह फारम आपको खरीदने की जुरूत नहीं है, यहां पर सब कुछ बना हुआ है, बस यह यहां तक है हमारी जगा, एक यहां पर द बना सकती हो, दो दे रखेंए इनोंने, तो यह दो है सालिज बनाने के लिए, चलो, यह हो गया भेंसों का तबेला, भेंसी यहां रहेंगी और वो घास खाएंगी, हमारे पीसे जो पूरी जगा है, यहां पर भेंसों को पानी लेना है, ठीक है, पानी यहां खाना, पानी, और यह क्या बना रखा है, यह पता नहीं क्या बनाया होगा, यह बात में पर चलेगा, तो यह भेंसों को पानी दिने के लिए हो गया, यह गेट खुल जाता है, हाँ, यह गेट खुल जाता है, तो यहां पर जाकर देखते हैं, क्या आता है, आर, अच्छा, तो यहां से हम चलो बई बंद हो जा लो बई बंद हो गया गेट यहां पर जाके या रदव गाए या रदवा के आप भेंस खरीड सकते चलो एक दो खरीटें आैं थोड़ी क्यों कि खरीड लेते हैं ठीक जा बई लो बई वो भेंसे आ गई पीछे यह पूरी जगा भैंसें, यह पूरी जगा भैंसों के लिए है, यहां पर भैंसें अपनी गाएं सोरी, यह काओ, तो यह सारी जगा काओ के लिए आप जितनी मठी काओ खरीद के यहां भर सकते हो, जितनी कपैस्टी है, तो यह अभी तो यह घास खाएंगी, यहां पर घास ब यहां रेंगी गाएं, यह अंदर को नहीं जा रहा है, अच्छा यहां से तो यहां पर हमारी रेंगी गाएं भैंस, यहां पर क्या मिलेगा, यहां पर इनको खाना देना है, ठीक है, इस जगा पर निशान बना हुआ है, यह, तो यहां पर इनको देना है खाना, वाहां पर साम और यहाँ यह भैंसो के लिए जगा है और यहाँ पर मिलेगा धूद यहाँ से निकलेगा धूद भैंसो का आप यहाँ से गाड़ी लाओगे यहाँ से अपनी यहाँ से उठाके धूद बेर दोगे यह डैरी है देखो भैंसो के लिए यह अपने गाएं सोरी यह गाएं का दूद निकाला जाता है थनों उनके थन में लगा देती है और दूद निकलता है ठीक है अरे कहां छलांग मारा यह हो गया अब गाएं के लिए इस फारमावस में आपको सब बता दिया क्या कहां कहां पर क्या होगा अच्छा यहां पर बेल रखी है तो आप अपनी बेल स्टोर कर सकते हो इसके नीचे शैड के नीचे यह भी जगा दे रखी इनोंने एक जगा यहां दे रखी यह क्या चीज है भाई देखते हैं यह कुछ नहीं है यहां पर शायद मैनियोर यहां कुछ और रख सकते हो आप तो भैसों की सफाई करनी पड़ेगी आपको मैनियोर की ठीक है तो सफाई आपको खुद करनी पड़ेगी और यह क्या पीछे दे रखा है चल भाई मार चलांग अरे या कहा बज़िया यह क्या दे रखा है भाई यह बेल है शायद साइलेज की बेल है क्या क्या यह आप बेच नहीं सकते हैं यह ऐसी पड़िये दिखावे देखने के लिए चलो यह हो गया इतना काम अब चलते हैं वापिस यह पूरा भैसों के लिए सिस्टम एक तरफ भैसें दूसरे दिखाता हूँ आपको यहाँ पे सब हो गया मैंने आपको सब बता दिये इदर का यह भी है एक स्टोर ठीक है इसके पीछे यहाँ भी लाड़ यलती है अराम से जलाओ अपनी और यहाँ पे अपनी यहाँ पे भी माल स्टोर कर सकते हो अपनी फसलें यहाँ फिर ट्रेक्टर खड़े कर सकते हो जैसी आपकी मर्दी बहुत बड़ी जगा भाई बहुत बड़ी जगा दो स्टोर यह हो गए दो पीछे हो गए दो दूर हो गए दो भाई बहुत ज़्यादा जगा चलो यार अपना घर देखती है अपने मालिक को दिखा रहा है करतब करके ले आजा रोटी खाले चलो खाले खाना अच्छा यह भी बेल्स के लिए है यहाँ पर भी बेल गएरा आप अपनी रख सकते हो यह क्या है बाई यह कुछ नहीं यह फाल्त हुआ है और यह है हमारा घर अरे इभी हमारे किचन यहां फ्रिज लगा हुआ है घडि लगी हुए की यह होगया है अरे हमारा द्री कॉसित लिविंग रोम यह यहां पर टीव बाई लगा हुआ है इधर आप बैठ के आराम से टीवी देखो, किताबे पड़ो और ये हो गया हमारा एक और कमरा एक रस्ता वाँ से, एक रस्ता यहां से और ये है उपर जाने की जगा चल भाई, चल ये उपर हमारा बैडरों हो गया और ये टेप रीकॉर्टर पड़़ है, गाने सुनने के लिए और ये नहाने के लिए और ये, आपको पता हो किसलिए है और ये हीटर लगा हुआ है और ये खिड़की है, ये मेंड़ेट है और यहां पर आग जिला सकते हैं, रात को ठंड लगे इसमें सिर्फ अब चलते हैं इस तरफ यह हैं भेड़ों के लिए ठीक है यहां जाके आर दबाएंगे और एक दो तीन चार पांच छे साथ आड़ नो दस ग्यारां बारां देरां जोड़ां जितने भी खरीदनी आपको कंफर्म कर देंगे ओके तो हमारे पास थोड़े से पै तो आप इस पूरे एरिये में हमारी भेड रहेंगी उदर रहेंगी गाएं उदर उस तरफ गाएं हैं इस तरफ भेड और यहां पे इनको देना है पानी यहां खाना यहां पे पानी यहां उदर खाना जो भी है दोनों यहां पे देने आपको तो वैसे तो यहां घास लगी अब चलते हैं दूसरे फारा माउस पर वैसे तो आप ऐसे क्लिक करके इसके ओपर विजिट कर सकते हो सॉरी कहां गया रही आप इसके ओपर क्लिक करोगे तो विजिट करोगे सीधे वहां पहुंच जाओगे लेकिन हम चलेंगे ट्रेक्टर के अंदर ठीक ट्रेक्टर पर चलते हैं भाई इसमें चलो इसको निकालते हैं यह है कैश आई एच ऑप्सस दो ह्यार सक्तर तो आप खेटी बाड़ी भी कर सकते हो कॉंट्रैक्ट ले सकते हो अपने जो जगाए उसमें जैसे वह जगाए पीचे उसमें भैस हैं बे अपनी तो आप एक निट भाई अवाज बहुत ज्यादा हो लिए एक सकंट यार अवाज थोड़ी मुझे ज्यादा आ रही है तो आप उस खेटों के अंदर थोड़ी घास काटके और अपनी गेहूं गयरा और कुछ लगा सकते हो जैसे गाएं के लिए श्ट्रॉव चाहिए तो वह श्ट्रॉव लगा सकते हो इसमें इस मैप के अंदर शड़के बहुत छोड़ी छोड़ी हैं दे देखो यह किसी और क अब यह किसी और का है एक स्कुन्ट यह हमारा निया किसी और का है ठीक है ओन बाई केरें डियाज यह हमारा नहीं है यह किसी और बंदे का है तो चलो चलते हैं हम दूसरे फारा महुष पर अपने बाहर जाके लेफ्ट हो जाएंगे वहां से यह देखो यह खेती कर रखिया किसी ने बहुत बड़ी बहुत काफ़ी बड़ी जगा है आपके पास पैसे आ जाएंगे तो खरीड लेना यह कादा और यहां पर खेती कर लेना और वहां पर जानवर पाल लेना तो चलो चलते हैं एक बार जरा इस मैप को देखते हैं पूरा अच्छा बाई ये यूके है तो इसमें ट्रैफिक इंडिया की तरह चलता है यानि कि आप लेफ्ट में चलाओगे और आने वाली गाड़ी राइड में अमरीका में उल्टा चलता है इसमें ट्रैफिक ऐसे सकते हो और वहां पर लोग वहरा बेच सकते हो और वहां पर लोग बैच सकते हो आव अपनी है यह होगी मरी आरा मिली ऑच छलो है और चलो है यह लोगों ने कर रखी है खेटी कॉंटेक्ट मिल जाएंगे इसमें भी शायद देखते हैं इसमें कॉंटेक्ट मिलते हैं ठीक है भी बेलिंग का काम है इसका इसका फटिलाजिंग करनी इसकी फटिलाजिंग करनी है आपके पास सारा समान है अपना तो अपना समान लेके जाओ और फटिलाजिंग कर दो और प ये हो गया हिल टॉप स्टॉर और ये हो गया अंडे बेचने के जगा अंडे यहां बिकेंगे और हमारा फार्म सीधे ही है चलो यहां पर बात में देखते हैं पहले आपको अपनी फार्म दिखाता हूँ पूरा कि अपना इसमें क्या क्या है आप उस पर क्लिक करो आइकन पर और विजिट कर लो सीधे यह देखो लोगों ने लगा रहे हैं बहुत बड़े-बड़े खेते हैं इसमें भी भाई कहते हैं ओक्लेंड एक ओक्फिल्ड एक असली जगा है युके में यह मैप उसके ओपर बना है तो यह असली जगह है इंग्लेंड के अंदर तो यह मैप उसके ओपर बना भाई अरे शोर्पर बचाओ यार तुम्हें बच्चों कितनी पर समझाना पड़ेगा तो भाई आगे हमारा फारमाउस यह लो भाई तो उतर जाएंगे ट्रक्टर से अपने और देखेंगे यह है और ग्लेंड फॉर्म एस्टेब्लिश 2010 तो यह 2010 में बना है तो यह भी फेटिलाइजर के लिए है या कुछ यह लीकविड फेटिलाइजर के लिए श्याइद है जगह और यह ट्रॉली खड़िया खराब है और यह है एफ बन करेंगे तो यहां पर जाके आर दबाएंगे यह सुवर के जगह है यहां पर हम सुवर खड़िए थोड़े से तो यह आगे हमारे पीग तो पीग रहेंगे यहां पर अंदर इसके अंदर और यहां से जिने उनको खाना पानी ठीक है यहां पर जिने खाना और यहां पर जिने पानी ठीक है और यह सुवर के लिए हट बनी होगी है यह इसके अंदर रहेंगे ठीक है अब ही कैसा है और बड़ा मोटा हो रहा है खाखा के ठीक है यह होगी सुवर के जगा यह पीछे बार लगी यह भागेंगे नहीं एक काटे लगे हो है यहां पर इसके अंदर रहेंगे आराम से चलो चलो यहां से निकलते हैं थोड़ा सा अब चलते हैं बाहर यह हो गया पिल के लिए और यह हो गया एक सलरी टैंक यह भी वैसे है सलरी का तो इनकी भी सलरी होती है थोड़ी होती है लेकिन यह हो गया हमारा बेलिंग पॉइंट यहाँ पे आप बेल बेश सकते हो अपनी जैसे वहाँ पे है ऐसे इसमें भी है और ये ये वैसी जगह इसमें कुछ नहीं है ये आप अपना समान रख सकते हो कुछ भी मेसेज आया है भाई धबल सौमी भाई आपने आज वीडियो एक मिनट भाई मेसेज आ रहा है भाई टैम लेश में घंटा समय नहीं आता एकदम किरकरा हो जाता है मज़ा चलो भाई यही लिख रहे है धबल सौमी कह रहे हैं भाई भाई आपने आज वीडियो आज वीडियो नहीं डाला पतने ऐसे कुछ लिखा आगे कुछ समय नहीं आ रहा है तो वीडियो में अप्लोड कर दी है का आप्टर मैक का हो रहा है बाई दसमें लगेंगे उसके बाद आप देख सकते हैं बंद कर देंगे यह हो गई यहां पर भी साइलो दे रखी है यहां पर बहुत बड़ी यह पुराने टाइप की देखो पर दृण बहुत हो गलुद दॉपके यहां पर पड़ प्रकमें परनी बसकते हैं यहां पर और यह होगे हमारी साइलो लो तो यह हो गया इदर सूर्पश्रोब्क का और इंदर सब्सक्राइब साइब और चलते हैं आगे इदर क्या है भाई एक मिनट भाई मैसे हटा दूंजा रहा है अरे अर्ड बाई यह किसी और का है यह हमारा नहीं है और ज़र और भी तो है जागा एक मिनट तो यह हो गया लाइम स्टेशन यह हो गया पेट्रोल पंप और यहां पर हूँ मैं और यहां पर घोड़ों का भी तो था हमारा घोड़ों का भी है इसमें करेदर गया यार वो वो है अच्छा यह है भाई पीछे यह पीछे जाकर दे रखा यार एवन करेंगे तो आर ठीक है यह आर दबाएंगे यह मुर्गियों के लिए लेकिन यह पर है यह इदर है यह इस जगह पर है मुर्गियों का यह तो रहा है रहाएकन थीक है ना यह मुर्गि PLAY का निशान आ रहा है यह मुर्गियों के लिए तो कि शार दबाएंगे और थोड़ी से मूर्ग खरीद लेते हैं है हुइब आप एका भी मूर्ग्या यह दो है यहां पर रहेंगें मरी बिंदेarin यह एक घुंबरिया fert care आए तो यहां से देने इनको खाना आपर इनको वीड बारली यहां पर देने तो अंदर अदर आने की जगा यहां से राश्ता सीधा वह हमारे फारमॉस के इस तरफ है और इदर घोड़ों के लिए भी जगा है घोड़ों के जगा का अंगी भाई तो यहां इसमें आप सब कुछ खरीश सकते हो घोड़े भी और घोड़ों के लिए जगा शायद उदर थी नहीं तो इनिमल के लिए भी जगा है इसमें एक स्केंडियार कहां है इनिमल यह होगया गैस्टेशन यह होगया पिग यह है यह आगे जाके काफी इसको करते हैं विजिट ठीक है यह जगा भी हमारी है यहां जाके आर दबाएंगे तो एक दो तीन चाथ बाद छे साथ बस भाई पैसे खतम हो जाएंगे सारे लो भाई घोड़े भी आगए ठीक है आप यह अच्छी तरह देख लो इस पर क्लिक करना तो यह होगया सुवर के लिए यह हमारी है सारी जगा और यह होगया आपकी मुर्गी और यहां पर हैं घोड़े और यह ह एग पॉइंट अंडे बैशने की जगा तो यहां पर अंडे मिलेंगे आपको मुर्गियों के यहां से तो यह अंदर रहेंगी मुर्गियां या घोडे घोडे रहेंगे यहां पर तो यह जगह भी सारी अपनी है भाई ठीक है और यहां पर यहां पर bael point है यहां पर bael भिकेंगी वहां पर मिलेगी अंडे यह भी बael हमारी बड़ी होगी है बहुत बड़ी स्टोरेज है दोस्तों इसमें बहुत बड़ी स्टोरेज है हमारी तो यह आप देख सकते हो मैप के उपर जाके सब कुछ यह है बेल पॉइंट ठीक है यह अन्डेगा मैंने अभी जो आपको बताया तो यह हो गया हमारा फॉर्म तो अप चलते हैं अपने ट्र फिर होगे हमारे पिग फिर होगे मुर्गिया फिर होगे हमारे घोड़ी तो अब इनको खाने के लिए कुछ नहीं दिया अब इनको खाने के लिए देना है तो फिर आप उसकी खेती करो और इनको दो मैं तो यह कहुँगा कि पहले खेती कर लो पहले अपना माल साइलों में माल पड़ा है, तो वहाँ से उठाके लाके इनको आपको देना पड़ेगा, उसके लिए आपको फिर वो एक ट्रक चाहिए या एक फ्रंट लोडर चाहिए होगा जिससे आप फ्रंट लोडर से लाके इनको माल दे सको, ठीक है तो अब चलते हैं । मैप के ऊपर और यहां पर भी है ये बाइ गैस ब्लांट हो गया ये स्पिन्री हो गई ये देख लो ये स्पिन्री भी हमारी है हमने खरीदी हुई है यो गुह इलो ब्रुक प्र्र स्टॉर ये swings gleich प्याँ यहाँ पर बोंदे बिक्ते हैं यह वाईगायश ट्रांट भी हमारा है यह शॉप यह हमारे एरिय में हैं हमने खरीद इन forty a यह शॉप आप खृषनी सकते हैं और इसके अलावा फिर RAW यहां पर आप क्लिक करोगे, sell का निशान आ रहा है, वो आपकी है, जिसपे buy का निशान आ रहा है, वो किसी और की है, तो ये है वाइस मैक का पूरा आप अपने जानवर पालो इसमें और आप सब कुछ इसमें सारे पूरे अनिमल हैं जितने भी अनिमल हैं आप सारे अनिमल पाल सकते हो पैसे बढ़ा लो उसके बाद एक दो फारम खरीद लो फील्ड खरीद लो बड़े बड़े अरे इधर चलना का और फील्ड खरीदने के बाद आप उसके खेती करो वैसे तो साइलो में भी माल होगा साइलो के अदर हमारा अभी माल होगा अभी चलकर देखता हूँ बाई एक मिनिट मैसेज आ रहा किसी और का किसका मैसेज है बाई फार्मिंग सिमिलेटर 19 खेल लो भाई खेल तो रहा हूं बाई अभी वीडियो डाला भी ये बनने तो दो वीडियो पहले वीडियो बनेगा तो ही डालूँगा चलो यह हो गया बाई अपना फारम आउज यह में रोड है बाकी रोड है वो छोटे अंदर अंदर रोड छोटे है इस ट्रेक्टर की स्पीड अरे यार भाई मैसेज हडा रहा थे एक मिट तो अपने पास मेरे पास रह गया है सिर्फ 4,681 डॉलर भाई पैसे बढ़ाने बढ़ेंगे मुझे तो इसके अंदर अगले इस पार्ट में मैं कुछ नहीं दिखा रहा आपको अगले पार्ट में पैसे बढ़ा के और फिर कोई एक दो फील्ड खरीद लूँगा फिर खेती करूँगो उसके अंदर अपने बड़े बड़े अजार लेके जगा हमारे पास है हमें अपनी जगा कोई सेटिंग करने की जुरुत नहीं है सब कुछ है हमारे पास पस हमें शिरफ हर्वेस्टर चाहिए बड़ा सा एक और एक दो ट्रेक्टर चाहिए मजबूत बड़िया वाले ओ ले लेंगे और फिर वहां से खेती करके अपना एक लगाएंगे वीट एक लगाएंगे ओट और बारली अपने मुर्गियों के लिए ओट लगाएंगे घोड़ों के लिए जो जो अपने अनिमल खाते हैं अरे ये क्या हुआ था ये क्या हुआ शडख पर बीच में अधीगर्दी आ रहे था कहां पुहल गया मैं कहां चला गया मेरा प्लेर औरे मेरा प्लेयर कहां है मैप से बाहर चला गया क्या ओ इससे आगे निए सकते बाइ मैं भी कहूं या ट्रेक्टर उल्टा कैसे, खड़ा कैसे हो गया, समय नहीं है, खड़ा, घोड़ी की तरह खड़ा हो रहा था, तो चलो अब चलेंगे अपने फार माउस पे, ये आगया अपना फार माउस, ये, ये चोटे सा रास्ता जा रहा है, अपने फार माउस की तरफ, अपने पास सारे जानवर हो चुके हैं अब, आप इन जानवर को पालो, ये दरसल मैप खेती के लिए निबनाए इनों ने ये बनाया है, जानवरों के लिए, मला आप जानवर पाल के, सुवर बेचो, घोड़े बेजदो, गाहें का दूद बेचके पैसे कमाओ, अंडे बेचके पैसे कमाओ, ये इस हिसाफ़ से बनाया, तो यहाँ पर खड़ी एक ट्रॉली, ठीके इसको ट्रॉली के एक बाद लेते हैं, ट्रैक्टर खड़ा अपना, तो इसका ढटकन अटा के देखते हैं, खाली है, तो इसको इसके नीचे लगा लेंगे, और देखते हैं, सैलो के अंदर कुछ माल है, हाँ भी इसमें वीड है, बादली भी है, ओड भी है, इसमें कनोला भी है, सनफ्लावर भी है, सोया बीन भी है, कौन भी है, सब कुछ है इसके अंदर, तो आप अराम से अपने जानवर को ला सकते हो ठीक है तो अभी तो मैं इसको यहीं पर खड़ी कर रहा हूं अभी मैं कुछ नहीं दूंगा इसको तो यह हो गया हमारा ओक्सफिल्ड फॉर्म ठीक है गेट बंद कर रहेता हूं एक बार कोई जानबन न गोज़ जाए तो यह प्राइवेट प्रबर्टी होगी है हमारी यह लिख है ओक्सफिल्ड फॉर्म यह हमारा फॉर्म आउस है सारे जानबर को पालने का भाई जानबर पालो अपने पैसे कमाओ खेती वाड़ी करो तो चलो यार मैंने आपको इसका देना था एक टूर कि आप इसमें क्या क् है अब आपको समझ में आ गया होगा तो अगली बार में आऊंगा तो इसके पैसे बढ़ा दूँगा अपने पूरे दस एक दस मिलियन डॉलर कर लूँगा फिर मैं आराम से अपना काम करूँगा फिर देखता हूं जानबर को खिलाते हैं और एक दो खेत लेंगे खेती करे बढ़ी आसी और साइलों में जो माल है आप बेश सकते हो सेलिंग पॉइंट इसमें देखने पड़ेंगे सेलिंग पॉइंट कहां कहां पर हैं वो माल कहां कहां पर दिखेगा मैं आपको ग्लिवर बताओंगा ठीक है बई तो बस यार इस वीडियो में इतना ही है तो ये व आप नए आए हो तो भाई अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगे हो तो भाई सब्सक्राइब जुरू करना सब्सक्राइब तभी करना जब आपको सच में वीडियो अच्छे लगे हो ठीक है भाई फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तकले अबना ख्याया लगें घाएंपे स्वस्तर हैं और एकदम मस्तर हैं भाई भाई दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में जो की होगा स्पिन टायस मड़र रनर का अब मैं उसके अंदर आखरी वाली लोग देनी होजे मैं उस लोग को देखे उस मैप को कर दूँगा आज फिनिश फिर कल खेलेंगे कोई और गेम चलो दोस्तों बाई बाई